तो नबे में उसी प्रकार की स्तिती रहेगी कि हो सकता है कुछ सिंगल प्रस्तावित हों, कुछ में दो नाम जा सकते हैं, कुछ में तीन नाम जा सकते हैं, तीन से अधिक की मुझे उमीद नहीं है। वो बेस्केंडिट जो जिनके होते हैं, वो उनको उतारते हैं, बांधने की बात कम होती है। पहली सुची जारी कर सकती है। लेकिन इससे पहले प्रदेश के डिप्टी सीम टियस से देव ने कॉंग्रिस के संभावित उम्मीदवारों के नाम को लेकर बड़ा बयान दे दिया है। टियस यदेव ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि 90 सीटों का परिक्षन हो गया है। इसमें जैसी स्थिती है चाहे पैनल की हो या अधर्वाइस। मैंने पहले भी उधारन के लिए हमेशा कहा कि मानना चाहे कुछ सीट तो सिंगल है। भुपिश भाई की सीट तो सिंगल है। उसमें कोई पैनल की तो बात नहीं है। तो 90 में उसी प्रकार की स्थिती रहेगी कि हो सकता है कुछ सिंगल प्रस्तावित हों, कुछ में दो नाम जा सकते हैं, कुछ में तीन नाम जा सकते हैं, तीन से अधिक की मुझे उमीद नहीं है, हलाकि प्रक्रिया चल रही है। और ये लेवल है प्रदेश इलेक्शन कमिटी का, इसके बाद एक तारिक को संभवत स् पर टियस्यदेव ने कहा कि लक्ष में लेकर चलना है, कि महिलाओं को टिकेट देंगे, लोकसभा में दो टिकेट दिया जा सकता है, उससे जाधा भी हो सकती है, और उससे कम भी, ऐसा नहीं है कि दो ही टिकेट मिलेगी, कैंडिडेट्स अच्छे हैं तो दो से जाधा लोग करेगा, जो अच्छा खेलेगा, वो जीतेगा. इस बयान के बाद ये तो ظाहिर है कि कॉंग्रेस की सूची भी जल्द ही जारी होने वाली है. इसमें आपको क्या लगता है? हमें comment कर जरूर बताएं, और साथ ही टियेस यदेव के इस बयान पर आपकी क्या राए है? हमें comment कर जरूर बताएं, और इसके अलावा, आप अपने विधानसभा शेत्र में किसे काबिल उम्मीदवार समझते हैं ये भी हमें कॉमेंट कर बता सकते हैं और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हमारे चैनल खबर बेबाव को सब्सक्राइब करना ना भूलें